हेलो फ्रेंड्स, आज हमें देखना है NIOS Class-10th ECONOMICS का Question Paper। तो Question Paper की डिज़ाइनिंग क्या है वो हम देखते हैं। सबसे पहले तो आ, ये 100 मार्क्स में आएगा आपको। ड्यूरेशन है 3 आवर्स, मतलब 3 घंटे का पेपर होगा। अब वेटेज बाय ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। सबसे पहले नॉलेज बेस्ड जो क्वेश्चन होंगे वो 30% वेटेज होगा, मतलब 30 नंबर का नॉलेज बेस्ड है ना, कितना नॉलेज है आपको। अंडरस्टैंडिंग 50% आएगा आपका, मतलब 100 में से 50 नंबर। और एप्लीकेशन मतलब यूजेबल, जो उसका यूज़ कहाँ कहाँ हम करते हैं, है ना, एक तरह से प्रैक्टिस वाला जो Question Paper होगा, Question Paper में वो 20 मार्क्स में आएगा। तो वेटेज कितना, 20। तो ये मिला के आपको 100 मार्क्स का Question Paper बनता है। अब weightage by type of question, अब क्वेश्चन के टाइप देखते हैं। लॉन्ग क्वेश्चन जो आएंगे 4 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, और हर एक क्वेश्चन की जो वैल्यू होगी वो छः मार्क्स, छः नंबर का होगा। तो 4 क्वेश्चन 6 मार्क्स के, तो 4 इंटू 6 कितना, 24, 24 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे लॉन्ग। शॉर्ट आंसर क्वेश्चन आएंगे 12, और हर एक क्वेश्चन जो होगा वो होगा 4 मार्क्स, तो टोटल कितने हो गए 48 मार्क्स के। वेरी शॉर्ट आंसर आएंगे 10 क्वेश्चन जो कि होंगे 2-2 नंबर के, तो टोटल कितने हो जाएंगे 20। एम सी क्यूज आएंगे 8, ठीक है, एक नंबर का एम सी क्यूज होता है आपको पता ही होगा, 8 नंबर के टोटल। अब ये टाइमिंग है, टाइमिंग का कोई इश्यू नहीं है, है ना, ये तो ना देखें बेहतर होगा। तो ये इस तरह से आपके 100 नंबर का Question Paper बनता है। अब वेटेज बाय कंटेंट, अब हम सिलेबस के अकॉर्डिंग देख लें, चैप्टर वाइज देख लें। तो सबसे पहले हमारा यूनिट पहला चैप्टर है evolution and characteristics of wants, ये 7 नंबर का आएगा। इस चैप्टर में से 7 नंबर के क्वेश्चंस आएंगे। Second chapter human wants and production में 8 मार्क्स, ठीक है, increasing production of goods and services 7 marks, distribution of goods and services 7 marks. इस तरह से देखो आप यहाँ पर फिफ्थ में 7 मार्क्स, 8 मार्क्स, इस तरह से ऑनवर्ड्स गिवन है, ठीक है। तो आपका जो चैप्टर नंबर 9 है Indian economic and overview and problems, 19 number का आएगा, 19 मार्क्स का क्वेश्चन आएंगे इसमें से, ठीक है। बाकी जो लास्ट के दो हैं world economy and environmental and sustainable development 10 10 marks आएंगे। तो इस तरह से आपके 100 मार्क्स का Question Paper डिजाइन होता है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं Question Paper, तो Question Paper किस तरह से आएगा देखते हैं हम। तो ठीक है, आपका ये Question Paper है जो आपको इस तरह से Question Paper प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें आपको ये सबसे ऊपर लिखा होगा कि इस, अ, Question Paper में 34 क्वेश्चंस हैं, 8 पेजेस हैं, 8 पेजेस में 34 क्वेश्चंस होंगे। यहाँ पर आपका रोल नंबर लिखना होगा, आपके Question Paper का जो कोड है वो ये है, और सेट है ए। इस तरह से ए बी सी डी 4 सेट या जितने भी सेट्स बने वो बोर्ड डिसाइड करता है। ये सेट ए है। ECONOMICS अर्थशास्त्र 214 यहाँ का इसका कोड लिखा होगा। डेट एंड डे एंड डेट लिखा होगा यहाँ पर, किस दिन और किस डेट में एग्जामिनेशन हो रहा है यहाँ लिखोगे। इनविजिलेटर का साइन यहाँ पर होगा। उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शन में लिखा है कि आप Question Paper पर अपना रोल नंबर लिख लें और ये रोल नंबर अपनी नोटबुक पर नहीं लिखेंगे। नोटबुक में क्या लिखेंगे आप, ये जो कोड है आपका six zero oblique O S one, ये आपको अपनी नोटबुक में लिखा होगा, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बोल-, बोला कि ऑब्जेक्टिव जो क्वेश्चंस होंगे उसमें सिर्फ आप आंसर आंसर लिखोगे। जैसे आपको क्वेश्चन नंबर 1 का एम सी क्यूज़ में सी पार्ट सही है तो आप लिखोगे आंसर 1 का सी पार्ट, उसके बाद लिखोगे जो भी ऑप्शन में हो, मान लो, आ, आपका इको सही है तो 1 का इको पार्ट सही है तो आप इको पे इस तरह से ऐसे लिख दोगे, ठीक है। चलो आगे, उसके बाद इन्होंने बोला है कि ये Question Paper जो है वो हिंदी और इंग्लिश मीडियम में है। अगर आप चाहते हो कि इसे उर्दू, बंगाली, पंजाबी में लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो, ठीक है। हाँ, आपको क्वेश्चन समझने में प्रॉब्लम हो हिंदी इंग्लिश में तो ये आपकी प्रॉब्लम है, ये हमें है ना, हमें, हमें इसमें कोई इशू नहीं है। आप जो जिस लैंग्वेज में देना है आप दे सकते हो, यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ। उसके बाद बी में कह रहे हैं कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वही बात है जो कि मैंने भी बताई आपको, ठीक है। ये ख़त्म। उसके बाद यही चीज़ आपको यहाँ पर हिंदी में लिखी हुई है, ठीक है। चलो उसके बाद हम Question Paper देखते हैं। आपका यहाँ लिखा होगा ECONOMICS214, 100 नंबर का पेपर है, 3 घंटे का। यहाँ पर वही चीज़ लिखा है जो कि हमने ऊपर देखा था, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखो एमसीक्यूज आ गया। आपको मान लो पहले क्वेश्चन का आंसर लिखना है तो आप ऐसे लिखोगे आंसर पहले का ए पार्ट सही है तो आप यहाँ पर लिख दोगे फिजिकल साइंस, ठीक है। इस तरह से आप अपनी नोटबुक में लिखोगे। उसी तरह सेकंड क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद आप देखो यहाँ पर थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, ठीक है। ये सारे आप यहाँ से Question Paper देख सकते हो। 8 क्वेश्चन हमारे एमसीक्यूज खत्म हो गए। उसके बाद 2 नंबर वाले क्वेश्चन आएँगे देखो यहाँ पर, जो कि हमने ऊपर देख रखा है, ठीक है। 2 नंबर खत्म होने के बाद 4 नंबर वाले क्वेश्चन आएँगे एंड then आपके आएँगे 4 4 वाले, ठीक है। चलो ये लास्ट पेज है, यहाँ पर एप्लीकेशन बेस्ड देखो क्वेश्चंस आ गए। एप्लीकेशन बेस्ड हमने वहाँ पर देखा था, ठीक है, 32, 33 एंड 34, ठीक है। तो 34 तक ही क्वेश्चन थे जो कि ऊपर लिखा हुआ था, तो Question Paper आपका इस तरह से आएगा। अब हम एक और Sample Paper देखते हैं जिसमें क्वेश्चन प्लस इसका आंसर होगा कि कितने वर्ड में आपको कितने कितने आंसर लिखने हैं, ठीक है। तो ये आपका, अ, Sample Paper है जिसका आंसर अभी हम देखेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका ये है, सेकंड क्वेश्चन, थर्ड, ठीक है, एंड देन नेक्स्ट पेज पर आपका फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ। उसके बाद 9 क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, दो दो नंबर वाले आ गए आपके 9, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ एंड देन 13, 14, 15, 16, 17। यहाँ पर इसके सामने देखो मार्क्स लिखे होते हैं यहाँ पर 19, 20, 19 से जो है 4 मार्क्स वाले क्वेश्चन आ गए आपके, ट्वेंटी फाइव, ये सारे क्वेश्चन फोर मार्क्स वाले आ गए आपके। उसके बाद सिक्स मार्क्स वाले, ठीक है। तो इस Question Paper में इस पेज पर थर्टी फोर क्वेश्चन थे। अब मार्किंग स्कीम आ गई, जो अभी हमने ऊपर क्वेश्चन देखे उसके आंसर्स यहाँ पर लिखे हैं। आपका आंसर जो है यहाँ से मैच कर सकते हैं। बाकी ये जो भी पीडीएफ मैं आपको शेयर कर रहा हूँ ये डिस्क्रिप्शन में जाकर आप डाउनलोड करके सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये सारे इसके आंसर्स लिखे हुए हैं, ठीक है। कितने वर्ड्स में लिखने हैं, मार्किंग स्कीम क्या है कि कितनी लाइन पर, कितने लाइन, कितना लाइन लिखने पर आपको कितने नंबर मिलेंगे। जैसे यहाँ पर देखो वन लाइन पे वन है ना, सेकंड लाइन के वन, तो टोटल टू मार्क्स के। इस तरह से आपको इसके आंसर्स देने हैं, ठीक है। तो टू नंबर्स में क्या टू लाइन लिख लो, है ना, पॉइंट्स वाइज लिख दो, ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। पॉइंट वाइज में आपको नंबर अच्छे मिल जाते हैं, तो पॉइंट वाइज लिखना ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। तो ये देख ले सो, देख सकते हो आप यहाँ पर इसका आंसर है सारे। बाकी वीडियो इसकी जो पीडीएफ है वो डिस्क्रिप्शन में जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आप हिंट ले सकते हो कि आपको Question Paper में भी इस तरह से लिखना है, ताकि आप मैक्सिमम मार्क्स जो है वो स्कोर कर सको, ठीक है। चलो इस तरह से देखते रहो आप, हम आगे चलते हैं। ये रहा थर्टी थ्री, थर्टी फोर, ठीक है, थर्टी फोर क्वेश्चन थे इसमें, इसका आंसर यहाँ पर एंड, अ, फिनिश होता है, ठीक है। तो अगर वीडियो सही लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। अच्छा, इसकी जो पीडीएफ है वो डाउनलोड करना ना भूलें, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।